बरह सुल्टानपूर से मोधी का परिवार से अलग हट कर वरूर गांदी ने की पहली चुनावी सभा में अपने परिवार की बात आपको बता दे कि पहले चरण के चुनव से चुनवी वैदान में गायब वरूर गांधी के छटे चरण में चुनव में सुल्तानपुर में अपनी माम मिन का गांधी के लिप प्रचार करने पहुंची उन्होंने गले में भासपा का पट्टा नहीं डाला पहले ही नुकरसभा में उनके भासड में भासपा और उसका शिर्ग नेतत गायब दिखा मोधी परिवार वाले टैग लाइन से हट कर उन्होंने अपने परिवार की बात की जिज़सापवा की वरूल भासपवा से अलग होकर मा के लिए ओट मांग रहे हैं आपको बताते कि नगर की एक नुकर सबा में वरूर ने भासपा की मोधी का परिवार टेक लाई से हट कर मंच से कहा कि सबका अधिकार हमारे परिवार के उपर है यहाँ पर कोई हमसे अलग नहीं है मैं आपको बताता हूँ कि पूरे सुल्टानपुर में हमारे एक भी व्यक्ति को कोई गुस्ता नहीं है कोई दुस्मनी नहीं है हमारे सामने जो भी चुनाओ लड़े गाए बाद में आकर वो बीमार पड़े तो बाद में सबसे पहले हम उनकी मदद करेंगे वही कहा कि जब मैं सुल्टानपुर पहली बार आया तो यहां पे हमें अपने पिता की खुजबू लगी लेकिन आज मुझे कहने में बहुत गवरों महसूस हो रहा है कि आज मैं अपनी मरात तभूमी में आ गया हूँ मैं यह शाहता हूँ कि जिनके लोग उपस्तित है अगर कोई संकट भी आये तो अकेला नहीं हूँ मैं अपना फो नंबर दे रहा हूँ लिखिए मैं एक सुरक्षा कवच दे रहा हूँ जिसके पास मातजी का नंबर है वो और बड़ा सुरक्षा कवच है मैं बड़ी जिम्मेदारी से या बात कहता हूँ कि सुल्तानपुर में नकाबलियत कमी नहीं है बल्कि ना साहत की कमी है ना प्रतिबा और ना हिस्व विमान की सुल्तानपुर के लोगों का केवच ऐसा एक वेक्ष दिया है चाहिए जो उनकर अपना परिवार मानी परूर गानी ने बीना नाम लिये भासपक के मोधी परिवार का पर कटास किया उन्होंने कहा कि परिवार का मतलब होता है हर वार पे जो साथ दे वही परिवार होता है हम लोग एक वादा करते हैं कि नाली सड़क बिजली या सब रहोता रहेगा लेकिन हम सब वादा करते हैं एक खून के रिष्टे की सुल्तानपूर का कोई व्यक्ति कभी अकेला नहीं होगा चलिए आपको दिखाते हैं रिपोर्ट ब्याओर रिपोर्ट भोलू जहांगेर अपना सुल्तानपूर नेउच जाता है तो उसके साथ एक पहचान जुड़ी है उसको केवल ये कहना है कि हम सुल्तानपूर से हैं तो लोग कहते हैं वो मेंचा गांदी वाल सुल्तानपूर वहां से आ रहे हैं मैं यहां पे बड़े जिम्मिदारी से ये बात कहता हूं कि सुल्टानपुर में ना काबिलियत की कमी है, ना साहस की कमी है, ना प्रतिभा की और ना स्वाभिमान की सुल्टानपुर के लोग को केवल एक ऐसा व्यक्ति चाहिए, जो उनको अपना परिवार माने, परिवार का मतलब क्या होता है, परिवार का मतलब होता है, हर वार में जो साथते वो ही परिवार होता, हम लोग एक वादा करते हैं, नाली, सरक, भिजली, ये सब होता रहेगा, लेकिन हम वादा करते हैं, एक खून के रिष्टे का वादा करते हैं, इस सुल्टानपुर का कोई भी व्यक्ति कभी अकेला नहीं होगा, जैसे टीवी भीत में सब के पास वरुंगांधी का नंबर है, वैसे ही मैंने अपनी मा को देखा है,